हर किसी का एक सपना होता है, किसी का सपना होता है ट्रैवल करने का, या किसी का सपना होता है बहुत सारे पैसे कमाने का, या किसी का सपना होता है एक अच्छा क्रिकेटर बनने का। पर क्या हो जब आप अपने बेड से उठ ही ना पाओ, तो उन सपनों का क्या? और इसी प्रॉब्लम को हम कहते हैं Paralysis. जी हाँ, और उस वक्त जब किसी को पैरालाइज होता है या कोई पैरालाइज होता है तो वो अपना जो सपना होता है वो पूरा नहीं कर पाता, और इसके साथ साथ वो अपनी खो देता है होप। इसीलिए हम आपके लिए लेकर आए हैं एक डेडिकेटेड सीरीज जिसका नाम है paralysis treatment सीरीज, जिसमें हम बात करेंगे Paralysis के बारे में, आपके शरीर के बारे में, उसके कॉजेस के बारे में, और साथ ही साथ आप उसको अपनी लाइफ से कैसे हटा सकते हैं, जिसकी वजह से जो आपके सपने अधूरे रह गए हैं आप उन सपनों को और अच्छी तरीके से कैसे देख पाएंगे। तो इसीलिए आज हमारे साथ हैं स्टूडियो के अंदर dr puru dhawan, जो ऐसा institute of advance ayurvedic science के one of the founding member हैं और इसके साथ साथ ही एक आयुर्वेदा एक्सपर्ट हैं Paralysis, पार्किंसन, किडनी जैसी क्रोनिक डिजीज पे। तो आज हम इनसे बात करेंगे, जानेंगे Paralysis के बारे में। नमस्कार सर, कैसे हैं आप?
नमस्कार, ऑल गुड,
सर कैसे चल रहा है सर? सब बढ़िया सर?
ऑल गुड,
तो सर ये हमने सीरीज नई नई शुरू करी है, इसका ये पहला एपिसोड है और मैं चाहता हूं कि जितने भी Paralysis के जो पेशेंट्स हैं, I hope उनको आज बहुत कुछ ज्ञान मिलेगा, बहुत कुछ वो सीखेंगे और जो उनकी होप हो जा, हो, खो जाती है सर, उसके बारे में वो बहुत कुछ जानेंगे सर।
श्योर.
तो सर मुझे आप बताइए कि जैसे अगर, अ, मतलब कोई बंदा है और वो मूव नहीं कर पा रहा, मतलब या फिर कोई इंजरी हुई है जिसकी वजह से, या बैक पेन है जिसकी वजह से, तो क्या ये सारे सिम्टम्स हैं कि वो जल्दी मतलब वो उसको पैरालाइज हो सकता है?
हम्म, देखो, Paralysis वर्ड को पहले अंडरस्टैंड करने की कोशिश करो।
ओके,
Paralysis वर्ड का मतलब ये होता है कि किसी भी बॉडी के ऑर्गन का काम करना बंद हो जाना, वो किसी भी रीजन से हो, वो आपके स्पाइनल कॉर्ड में इंजरी से हो सकता है, हेड इंजरी से हो सकता है, brain stroke से हो सकता है, पॉइजनिंग से हो सकता है, किसी भी रीजन से अगर कोई भी बॉडी का पार्ट काम ना करे वो Paralysis है।
ओके,
ठीक है, अब अगर हम Paralysis देखते हैं तो Paralysis में जो सबसे बड़ा रीजन निकल कर आता है वो है brain stroke, यानी ब्रेन के अंदर किसी टाइप का क्लॉट आना या फिर ब्रेन के अंदर किसी टाइप की हैमरेज हो जाना, यानी नस फट जाना जिसे आप कह सकते हो।
हम्म,
तो ब्रेन का एक हिस्सा काम नहीं कर पाता। अब ब्रेन जो है हमारी पूरी बॉडी को कंट्रोल कर रहा है, हमारा चलना, बोलना, खाना पीना सब हमारा ब्रेन कंट्रोल कर रहा है।
हम्म,
अगर वही ऑर्गन डैमेज हो गया तो बड़ी दिक्कत हो जाती है।
तो आप ये कह सकते हो कि brain stroke सबसे बड़ा रीजन है, 80% 90% केसेस में paralysis में brain stroke ही रीजन होता है।
ब्रेन और वो कैसे आता है सर?
मान लो कि आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल हाई है, शुगर लेवल हाई रहता था, आपके ब्लड में थक्के बनने लग गए, वो थक्का आपका जो क्लॉट है वो ब्रेन में ट्रैवल कर गया और ब्रेन में जाके नस को उसने ब्लॉक कर दिया, तो ब्लड आगे फ्लो नहीं कर पाता।
ओके। हम्म। हम्म।
अब ब्लड जो हमारा होता है उसमें ऑक्सीजन भी है, खाना भी है, न्यूट्रिशन भी है।
हम्म।
अब आपके ब्रेन के सेल्स को मिला ही नहीं, ब्लड ही नहीं मिला, ऑक्सीजन मिली नहीं, तो वो तो अगले चार घंटे के अंदर जैसे तैसे सर्वाइव किया, उसके बाद वो खत्म हो जाएगा।
हम्म।
अब वो जो काम करता था ब्रेन का हिस्सा, यानी आपके हाथ पैर को चलाना, बोलना, बैठना, उठना, अब वो हो नहीं पाएगा, तो वो हिस्सा पैरालाइज हो जाता है।
हम्म। ओके। और सर जो हम बात करते हैं, जो पैरालाइज के जो पेशेंट्स होते हैं, है ना, जब उनको पता लगता है अरे भाई ये दिक्कत आ गई है, तो सर वो घबरा जाते हैं, है ना, जैसे हमने बात करी, तो उनको सबसे पहली चीज क्या करनी चाहिए?
हम्म हम्म देखो, paralysis यानी brain stroke जब किसी को हो रहा है तो सबसे पहला काम करना है वो है हॉस्पिटल, इमरजेंसी भागना है।
जी। ओके।
रीजन क्या होता है कि क्लॉट अगर वो बन रहा है तो उसे डिसॉल्व किया जा सकता है। तो उसमें एक इंजेक्शन होता है टीपीए का, जो कि ब्लड की क्लॉट को बहुत तेजी से डिसॉल्व कर देता है।
ओके।
तो जो आपका अगर पहले चार घंटे में हॉस्पिटल पहुंच जाते हो तो paralysis का इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा नहीं, brain stroke का इंपैक्ट आपको ना के बराबर देखने को मिलेगा, फुल रिकवरी होगी।
हम्म। देखने को ही नहीं मिलेगा। डन।
तो टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
तो अगर आपको लग रहा है कि आपका हाथ चल नहीं रहा, उठ नहीं रहा, भारी लग रहा है, तो फटाफट हॉस्पिटल जाओ, वेट मत करो, ठीक है।
हम्म।
वहां पे वेट बहुत भारी भारी पड़ जाता है।
हम्म।
इस चीज का सबसे पहले हमें ध्यान रखना चाहिए। दूसरा, अगर आप मिस हो गया, टाइम में निकल गया अपने हाथ से, तो जो पहले छह महीने होते हैं वो गोल्डन पीरियड उसको मैं कहता हूँ। वो गोल्डन पीरियड इसलिए क्योंकि ब्रेन यानी बॉडी खुद ब खुद रिकवर कर रही होती है।
हम्म।
जैसे मान लो कि आपको चोट लगती है, फ्रैक्चर होता है, किसी भी टाइप की इंजरी होती है, तो जख्म अपने आप भरता है।
हम्म।
मैं पट्टी करके, एंटीबायोटिक लगाकर, एंटीसेप्टिक लगाकर बस इस जख्म को क्लीन रख रहा होता हूँ।
Time to time. ओके.
मैं एनवायरनमेंट दे रहा हूँ, हीलिंग अपने आप को नहीं है।
हम्म।
इसी तरह से ब्रेन में जब किसी टाइप की इंजरी होती है, brain stroke होता है, तो ब्रेन अपने आप रिकवर करता है, ठीक है। हमने बस वो माहौल देना होता है जिसके अंदर वो रिकवर कर सके, क्योंकि रिकवरी अपने आप हो रही है।
हम्म।
तो इस टाइम में आप किसी भी डॉक्टर का हाथ लगता जाएगा, उस डॉक्टर के हाथ से आपको आराम आता रहेगा।
हाँ।
मगर अगर ये छह महीने बीत जाएं, उसके बाद अगर आपकी paralysis रह गया है brain stroke की वजह से, उसे रिकवर करने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है।
हम्म। हम्म। पर सर हर बंदा जब भी उसको brain stroke होता है तो वो सीधा डॉक्टर के पास भागता है, है ना, बट फिर भी ऐसा होता है उसका इलाज सही तरीके से होता नहीं है।
हाँ, वो उसके पीछे रीजन है। टीपी का जो इंजेक्शन जिसकी हम बात कर रहे थे वो सिर्फ क्लॉट वाले केसेस में काम करता है।
जी।
अगर ब्रेन के अंदर हैमरेज हुआ है, ब्लीडिंग हुई है, अगर हम उस खून पतला करने की दवाई दे देंगे, इंजेक्शन से दे देंगे, तो क्या होगा, ब्लड और फैल जाएगा।
हम्म। हाँ।
तो इसमें हम कुछ पेशेंट्स को ही सिलेक्ट करके इंजेक्शन दे पाते हैं, सारे पेशेंट क्वालिफाई नहीं करते फॉर टीपीए।
नहीं करते।
ठीक है, उनके लिए जिनका ब्लीडिंग की वजह से ब्रेन हैमरेज हुआ था उनका रास्ता तो कठिन ही होता है, उनको रिकवर करने के लिए तो मेहनत करनी तो पड़ेगी उनको।
हम्म। क्योंकि सर मैंने जब भी आपसे ये चीज़ पूछी कि बहुत सारे लोग यही बोलते हैं कि यार हम तो चलो इंजेक्शन लगा लेंगे जैसे आपने बोला, बट वो हर बंदे के लिए सेम नहीं होता है।
हाँ। नहीं, वो जो टीपी का इंजेक्शन है वो रिस्की होता है, हर हॉस्पिटल में अवेलेबल नहीं होता, क्योंकि इसको करने से पहले आपको एमआरआई ब्रेन का करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा कि क्लॉट आया है या फिर हैमरेज हुआ है, उसके बाद ही वो लग पाएगा, आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा उसके लिए।
जी। ओके। आ। हम्म। हम्म, सो ट्रू।
क्योंकि कभी कभार क्या होता है कि क्लॉट होता, क्लॉट की वजह से हुआ, इंजेक्शन दिया, वो हैमरेज में कन्वर्ट हो गया।
हम्म। ओके।
तो बहुत सारी चीज़ें, बहुत रिस्की होता है वो, इतना ईजी नहीं है डॉक्टर्स के लिए डिसीजन लेना कि इस पेशेंट को देना है नहीं देना, वो भी देखना पड़ता है।
ओके। देना चाहिए, नहीं देना, ओके। वो एक सिलेक्टिव चीज़ है मतलब।
इलेक्टिव नहीं है ये, डॉक्टर की कॉल होती है कि दूं या ना दूं, इसको दिक्कत हो सकती है या नहीं हो सकती।
ओके। ओके।
तो उसे बहुत सारे पैरामीटर्स पे पेशेंट को जज करना पड़ता है कि ये पेशेंट क्वालिफाई करता है, इसको मैं ये दूंगा।
नहीं हो सकते। ओके।
जिनको वो लग जाता है वो जल्दी रिकवर कर जाते हैं, जिनको वो नहीं लगता उनको टाइम लगता ही लगता है।
हम्म। लग जाता। तो सर हमने बात करी brain stroke की, अ, और कौन से कौन से कॉजेस होते हैं जिससे ये ब्रेन मतलब brain stroke या फिर Paralysis का पेशेंट इंसान बन जाता है?
देखो, Paralysis की एक टाइप है brain stroke.
ओके।
Paralysis तो आपकी कमर पे किसी ने डंडा मार दिया या गन शॉट इंजरी हो गई, पेड़ से आप गिर गए, चोट लग गई, तो रीढ़ की हड्डी पे चोट लगी तो उसकी जहां चोट लगी उसके नीचे कैसा पैरालाइज हो जाता है और वो रिकवर नहीं होता।
हम्म। ओके।
हमारा ब्रेन में रिकवरी मैकेनिज्म अच्छा है, हमारे स्पाइनल कॉर्ड में नहीं है।
हम्म।
तो हाँ, तो आपको अपने आप को बचा के चलना चाहिए।
बैक।
ये जो बच्चे आजकल करते हैं, बाइकों पे घूम रहे हैं, तेज तेज चला रहे हैं, है ना, <laughs> इनको अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि अगर आपकी you know spinal cord पे इंजरी होगी तो वो रिकवर नहीं हो सकती, वो परमानेंट होता है।
हम्म, गेड़ियां लगा रहे हैं। <laughs> ओके, और ऐसा क्यों?
उसमें रिकवर, क्योंकि ब्रेन में रिकवरी जो हो रही है वो न्यूरोप्लास्टिसिटी से हो रही है।
हम्म। हम्म।
हमारे स्पाइनल कॉर्ड में जो रिकवरी होती है उसमें न्यूरोप्लास्टिसिटी होती नहीं है, ठीक है।
ओके।
और जो हमारे न्यूरॉन सेल्स होते हैं, जब हम पैदा होते हैं, मान लो कि उस टाइम में एक करोड़ सेल थे, पूरी जिंदगी वो एक करोड़ एक नहीं हो पाएंगे, नया सेल पैदा नहीं हो सकता, तो उसमें रीजनरेशन पावर जीरो है।
हम्म।
एक बार सेल मर गया तो वो मरा रहेगा। अब स्पाइनल कॉर्ड आपकी बिल्कुल पतली सी है, उसका बैकअप सिस्टम नहीं होता, तो अगर आपके स्पाइनल कॉर्ड में इंजरी हुई है, Paralysis हुआ है, तो रिकवरी के चांसेस ना के बराबर है।
हाँ।
अगर उसमें स्वेलिंग है, स्वेलिंग चली जाएगी, रिकवरी हो जाएगी, बट अगर वो कट गई, दो हिस्सों में हो गई, तो कोई चांसेस नहीं है कि वो रिकवर कर जाए।
और फिर आपको सारा जीवन वैसे ही ओके, तो मतलब यही है कि आप जल्दी से उसका इलाज करवाइए।
व्हील चेयर पे।
आप जाओगे भी तो भी बहुत ज़्यादा उसमें आराम मिल नहीं पाता। डॉक्टर जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले उसके बाद भी स्पाइनल कॉर्ड इंजरी में आराम देना ना के बराबर होता है।
अच्छा। ना के बराबर है। और सर क्या-क्या सिम्पटम्स क्या-क्या होते हैं? लाइक आपको पहले ही पता लग जाए कि आपको दिक्कत आने वाली है?
देखो चोट की तो कोई सिम्टम नहीं होता, जो गोली चली तो आप क्या करोगे उसमें?
हाँ, मतलब नहीं म चोट का तो कोई सिम्पटम नहीं होता, बट जैसे क्या होता है ना कि हम जैसे गिर जाते हैं।
brain stroke में होता है।
ओके।
brain stroke में ये होता है कि अगर हैमरेज हुआ तो एकदम हो जाएगा।
हुँ।
जैसे आप काम कर रहे थे, देख रहे हो कि मेरा हाथ भारी होता जा रहा है, काम नहीं कर रहा, और with in two minute three minute आप बिल्कुल नीचे गिर जाओगे, उठ नहीं पाओगे अपने आप।
हुँ। हुँ, हुँ।
मगर अगर आपके ब्रेन में क्लॉट आ रहा है तो उसके सिम्टम धीरे धीरे आते हैं, क्योंकि क्या है, क्लॉट ने पूरा रास्ता बंद नहीं किया था, थोड़ा सा रास्ता चल रहा था, तो पहले भारीपन होगा, हाथ चल नहीं रहा, भारी हो रहा है, आप कर रहे हो हिल रहा है, ठीक है, आपको वीकनेस महसूस होनी शुरू होगी, हो सकता है आपको नींद ज़्यादा आनी शुरू हो जाए, आप चेक करो तो देखे आपको कि शुगर बहुत बढ़ गई है, इस वजह से दिक्कत हो रही है, जबकि आपको शुगर पहले नहीं थी।
हाँ। हुँ। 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 हाँ।
बीपी आप चेक करोगे, हो सकता है बीपी बहुत ज़्यादा हाई आए या फिर बहुत ज़्यादा लो आए, तो वो धीरे धीरे दो दिन में वो कन्वर्ट हो जाता है Paralysis में, अगर सही से आप हॉस्पिटल नहीं पहुंच पाते तो।
उसके बाद बढ़ ओके। हुँ। ओके। नहीं, बस बात।
हम्म।
और सर अगर मैं आपसे पूछूँ कि जो हमारे ऑडियंस देख रही है, वो अगर चाहती है कि भाई हमें कभी Paralysis हो ही ना, ठीक है?
हम्म।
क्योंकि अब चोट लगना तो अब कभी भी चोट लग सकती है, है ना? बट हम चाहते हैं कि मतलब जो भी हमारे सर में अगर कोई भी दिक्कत हो रही है वो भी ना हो, तो उसके लिए हमें क्या-क्या स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे अपनी लाइफ में?
हम्म। अपनी बॉडी को हेल्दी रखना, इसके अलावा आप कुछ नहीं कर सकते।
ओके।
बाकी सारा खेल तो मैं कहता हूँ कि कुछ टाइम बैड लक की बीमारी है brain stroke तो, ठीक है, क्योंकि वो बच्चों में भी देखने को मिलती है और एडल्ट मतलब एडल्ट में भी देखने को मिल रही है और ओल्डर एज में भी देखने को मिल रही है।
हुँ। ओके।
जिनको बीपी शुगर कोलेस्ट्रॉल नहीं है उनको भी देखने को मिल रही है। तो इसके पीछे जो रीजंस हैं उनको कुछ को आप कंट्रोल कर सकते हो।
हुँ।
जैसे बीपी आप अपना मैनेज कर सकते हो, बीपी अपना चेक करो, बीपी बढ़ा हुआ ना हो। इसी तरह से शुगर आप चेक कर सकते हो, मशीन होती है, है ना, तो शुगर अपनी कंट्रोल में रखनी।
हुँ।
कोलेस्ट्रॉल अगर आपका हाई आ रहा है तो कोलेस्ट्रॉल के लिए चाहे आप अपनी डाइट को बदलो, एक्सरसाइज ऐड करो, मेडिसिन ऐड करो, बट कोलेस्ट्रॉल को आप मेंटेन करके चलो।
हुँ।
इन तीन चार चीज़ों को अगर आपने कंट्रोल करके रखा तो ना सिर्फ आप अपने brain stroke से अपने आप को बचा लेते हो, बाकी पता नहीं नज़ारे कितनी और बीमारियां हैं जो इन कारणों से होती है, उन सबसे भी आप बच जाते हो।
ओके।
ठीक है, तो अपनी बॉडी को हेल्दी रखना है तो बीपी, शुगर, कोलेस्ट्रॉल सब कुछ ओके रहना चाहिए, ओके रहना चाहिए।
सब ओके। बट सर मुझे एक चीज़ समझ में नहीं आई कि जैसे मैं मान गया चलो अ, बुजुर्गों को या फिर मिडल एज बंदों को बीपी शुगर कंट्रोल रखना है, पर जो बच्चे पैदा होते हैं, अब उनका तो क्या ही बीपी बढ़ेगा, क्या ही शुगर होगा।
नहीं तो उसमें मैंने एक रीजन और बताया ना, बैड लक
आह! Bad luck.
है ना, बैड लक तो किसी का भी हो सकता है।
हुँ।
तो जब टाइम खराब हो तो, तो आप कुछ कर ही नहीं सकते।
ओके।
आप अपने एंड पे क्या कर सकते हो, आप अपने एंड पे बीपी, शुगर और कोलेस्ट्रॉल ठीक रख सकते हो।
जी।
उसके बाद भी होने की संभावनाएं brain stroke की होती हैं, बट वो कंपैरेटिवली कम हो जाती है ना, या अगर होंगे तो उसका इम्पैक्ट कम होगा, तो दोनों ही केस के अंदर विन विन कंडीशन बन जाती है आपकी।
हुँ। हुँ। हुँ, सो ट्रू।
तो आपको कभी अफसोस नहीं होगा कि मैंने मेडिसिन छोड़ी थी इस वजह से मुझे हो गया।
आपको ये होगा ना कि मैंने सब कुछ ठीक रखा था, मेरी बॉडी हेल्थी थी, फिर भी अगर मेरे को हो गया तो उसमें आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो जीरो हुई ना।
हम्म। हम्म।
या आपने अपनी बॉडी का ध्यान रखा, बैड लग रहा ना, तो आप उसे कसूरवार बैड लक को कहोगे ना, खुद को नहीं कहोगे, तो गिल्ट नहीं आता।
हम्म। तो मतलब सर हमें वही है कि अगर कभी भी कोई दिक्कत हो तो डॉक्टर के पास चले जाओ, बट हम उस चीज को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं।
लोग पता क्या करते हैं, लोगों को लगता है कि जब उनको ये हो रहा होता है ना, अरे मैं ठीक हो जाऊंगा, मैं थोड़ा रेस्ट कर लेता हूँ, अच्छा मैं कल चला जाऊंगा डॉक्टर के पास, आज मेरे ये वाला काम पेंडिंग पड़ा हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये गलतियां सबसे बड़ी होती हैं। अगर आपको अपनी बॉडी में कोई भी दिक्कत महसूस हो रही है तो आपने किसी डॉक्टर के पास नहीं जाना, आपने किसी भी बड़े हॉस्पिटल की इमरजेंसी में जाके लेट जाना है, आपके घर वाले आते रहेंगे।
ओके। हाँ, कि भाई मेरा इलाज कर दो।
मुझे अगर कोई दिक्कत हो रही है, मेरे चेस्ट में पेन हो रहा है, मैं कहीं फील्ड में हूँ, कहीं पर भी हूँ, बाहर हूँ, मैं घर नहीं जाऊंगा, मैं डॉक्टर के आने की वेट नहीं करूंगा, मैं पास के किसी भी हॉस्पिटल में, चाहे प्राइवेट हो चाहे वो सरकारी हो, इमरजेंसी में जाकर लेट जाऊंगा, मेरी छाती में दर्द हो रहा है, वहां पे जाके मेरा ईसीजी होगा, सब कुछ होगा, क्योंकि वहां पर टाइम इंपॉर्टेंट है।
हम्म। ओके। हम्म।
इमरजेंसी में सब कुछ फास्ट होगा, फटाफट हम देखेंगे, फटाफट आपको एमआरआई सीटी स्कैन हुआ, फटाफट आपको मेडिसिन दी।
हम्म।
डॉक्टर की तो लाइन में बैठना पड़ेगा, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा, इतना टाइम आपके पास होता नहीं है।
हम्म।
कोई भी परेशानी हो, ये नहीं सिर्फ ये Paralysis, brain stroke, आपको कोई भी बीमारी हो, कोई भी दिक्कत हो रही हो, सडनली एकदम आपको कोई दर्द हो जाए, पेट में दर्द हो जाए, छाती में दर्द हो जाए, कहीं पर भी दर्द हो जाए,
हम्म। ओके।
हॉस्पिटल की इमरजेंसी में जाना है, डॉक्टर की वेट नहीं करनी।
नहीं करनी, ओके।
पथरी का भी दर्द हो तो भी पहुंच जाओ, मैं तो ये कहता हूँ।
<laughs> हम्म।
लोग होते हैं लेके बैठे होते हैं, जाओ टेस्ट करवाओ, कंफर्म करो। रात को बारह बजे होता है, डॉक्टर तो मिलेगा नहीं बारह बजे, एक बजे ओपीडी है नहीं, इमरजेंसी में जाओ, लेट जाओ।
हम्म। बाकी वो अपने हिसाब से कर लेंगे।
डॉक्टर की फीस अगर मान लो हजार रुपए है, इमरजेंसी में पंद्रह सौ रुपए होती है, डॉक्टर फटाफट चल कर आता है।
हम्म। खुद आता है इनफैक्ट।
हाँ, तो आपको वेटिंग कुछ नहीं करनी पड़ती, फटाफट ट्रीटमेंट मिल जाता है, पेन का मैनेजमेंट हो जाता है।
हम्म।
तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आपने इमरजेंसी का यूज करना है, डॉक्टर की वेट नहीं करनी अगर आपको किसी भी तरीके से परेशानी बॉडी में कहीं पर भी हो रही है तो।
कहीं पर भी होती है। तो जितनी मेरी पूरी ऑडियंस है, मैं सबको यही बोलना चाहता हूँ, जैसे डॉक्टर साहब ने बोला कि आप बैठिए मत कि चलो बाद में इलाज होगा, हम आज नहीं और अगले हफ्ते करवा लेंगे, आप अभी जाओ।
मैं वेट कर लेता हूँ, मैं ठीक हो जाऊंगा कल तक।
हाँ हाँ वो मैं हो जाऊंगा, बट ऐसा नहीं करिए, क्योंकि क्या पता वो वेट आगे चल के और दिक्कत ना दे जाए आपको, आपको दिक्कत ना दे जाए।
हाँ, बहुत कॉस्टली पड़ जाती है।
तो डॉक्टर साहब मेरे दो सवाल हो गए, क्योंकि हमारा ये सीरीज बहुत लंबी चलने वाली है, तो ये था सिर्फ हमारा पहला एपिसोड। हम आगे brain stroke के बारे में पूछेंगे, Paralysis के बारे में पूछेंगे और आपके बारे में जानेंगे, और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हम ट्रीटमेंट के बारे में जानेंगे और ज्यादा। तो thank you so much sir, और मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट एपिसोड में।
बिल्कुल।
और मेरी जितनी भी ऑडियंस है, हम आएंगे दोबारा और एक नया एपिसोड और अच्छी मेहनत करके और, और अच्छी चीजें लेके और, और टॉपिक पे बात करके हम आपके पास जरूर आएंगे। बस आपको कुछ नहीं करना है, आपको देना है हमें फीडबैक, और आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन पे अपने फीडबैक लिख सकते हैं। और अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो लाइक करो यार, शेयर करो, और वो जो लाल वाला बटन है ना, हाँ बस सब्सक्राइब वाला, उसे दबा दो। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत शुक्रिया।